प्रेस के अमारे मित्रों मगर मित्रों का काम नहीं करते ये लोग हमारा छोड़ो जनता के मित्रों का काम नहीं करते ये क्योंकि अगर आपके मित्रों होते तो आपको देश की सच्चाई दिखाते बेरोजगारी के बारे में बताते महिंगाई के बारे में बताते मगर नहीं ये तो आपको चीता के बारे में बताते हैं देखो देखो अफरीका से चार चीता आए है देखो जंगल में घूम रहे हैं देखो ये भी सवाल पूछा कि क्या चीता हिरन को मारेगा या नहीं मतलब अफरीका का चीता हिंदुस्तान में आकर हिरन को मानना भूल जाएगा तो मित्र तो है नहीं अच्छा मीडिया बात नहीं उठाती जंता की तो हमने सोचा पार्लेमंट में भाषण करो डिमोनेटाइजेशन नोट बंदी के बारे में बाषण करने की कोशिश की गलत जी एस्टी के बारे में बोलने की कोशिश की जो हम जमीन अधिकरन कानून लाएते जब नरेंद मोधी जीन ने उसको रद करने की कोशिश की हमने पार्लिमेंट हाउस में बोलने की कोशिश की वहाँ पे माइक आफ कर देते हैं देखो ऐसे तो एक तरफ मीडिया बात नहीं उठाती दूसरे तरफ माइक आफ कर देते हैं तो हमने सोचा चलो जनता के साथ कन्या कुमारी से कश्मीर चल कर जनता से बातचीत करें जनता की आवाज सुनें और जनता के दिल में जो है वो रखें तीन हजार किलोमेटर हो गए कन्या कुमारी से शुरू किया कम नहीं होता भाईयों और बेनों आप ये मत सोचो कि 3000 किलोमेटर कम होता है कम नहीं होता है 110 दिन हो गए मगर अजीब सी बात है ठकान नहीं है आप देखिए मेरा चेहरा देखिए कोई ठकान नहीं है लोग पूछें टी शर्ट में कैसे चल रहे हो ना ठकान है ना ठंड लग रही है मुझे अब मैं क्या बोलूँ अच्छा जो प्रेस वाले हैं एक बात देखो मेरे साथ एक बात देखो इनके बारे में देखो एक बात ठेर जाओ भी है एक बात देखो प्रेस वालों की मैं यात्रा में चल रहा हूँ मैं टी शर्ट में हूँ मेरे साथ किसान के गरीब बच्चे जलते हैं वो फटी शर्ट में होते हैं उनकी पूरी टी शर्ट भी नहीं होती मगर इन मीडिया बालों मैंसे एक भी यह नहीं कहता भाया हिंदुस्तान में किसान का बेटा बिना स्वेटर के क्यों गूम रहा है यह सवाल नहीं पूचेंगे यह कभी नहीं कहेंगे भईया यह मजदूर है यह टी शर्ट में क्यों गूम रहा है यह किसान है यह सेटर बिना जैकेट बिना क्यों गूम रहा है यह सवाल कभी नहीं पूचेंगे ये सच्चा सवाल है मेरे टी-शर्ट वाला सच्चा सवाल नहीं है सच्चा सवाल ये है कि हिंदुस्तान के बच्चे हिंदुस्तान के किसान हिंदुस्तान के मजदूर टी-शर्ट में सर्दी में क्यों घूम रहे हैं ये सवाल है मगर ये कभी नहीं पूछेंगे क्योंकि बाईों और बेनों यह आपके नहीं है ये जैसे गोडा होता है ना गोडा देखा आपने शादी का गोडा होता है उसमें लगाम होती है ना उसको लगाम को टाइट कर रो एक दम रुख जाता है वैसे इनकी लगाम है लगाम लगे है प्रसवालों पे जैसे ये दोड़ने के कोशिश करते हैं जैसे दोड़ने के कोशिश करते हैं वो लगाम खिशते बस रूँ जाते हैं एकदम अच्छा ये मत सोचें कि ये बोलना नहीं चाहते हैं मेरे पास आते हैं कहते हैं राहूल जी हम सच्चाई बोलना चाहते हैं मगर हमें हमारे मालिक बोलने नहीं देते हैं मैं कहता हूं भाईया डरो मत बोल दो कहते हैं नौकरी भी तो करनी है हमें अगर हमने सच्चाई बोल दी नौकरी से निकाल देंगे किसी और को डाल देंगे वो जूट बोलेगा तो यात्रा का लक्ष जो देश में नफरत और हिंसा फैलाई जा रही है उसको मिटाने का है भाईयों और बहनों बीजेपी की पॉलिसी हिंदुस्तान के युवाओं को किसानों को मजदूरों को डराने की पॉलिसी है नोट बंदी गलर जी एस टी कोविट के समय जो इन्हों ने किया ये सारे की सारी पॉलिसी हैं किसान को मजदूर को डराने के लिए हैं क्योंकि ये जानते हैं जब ये डर फिलाते हैं, उस डर को नफरत में बदलना बहुत असान होता, ये इनका काम है, जनता को डराओ, किसान को डराओ, मजदूर को डराओ, युवा को डराओ, और उसके डर को नफरत में बदल दो, डरो मत! ये भाईया, ये एक बात समझ लो, ये आपने बोला डायलोग, ये मेरा डायलोग नहीं है ये, ये शिप जी का डायलोग है, ये डायलोग डरो मत! ये, ये हमारा धर्म है, अब देखिए, ये करोणों रुपए का, लाकों करोणों रुपए का, अरब पतियों का करजा माफ कर देंगे, लाकों करोण रुपए एक मिनट में माफ कर देंगे, और किसान भूका मर जाए, उसका करजा ये माफ नहीं कर सकते, कभी नहीं कर सकते आप यूपी के बाकि हिंदुस्तान के किसान हमारे पास आये थे यूपी ए की सरकार थी आपने कहा हमारा करोड रुपे 10 दिन में हमने 70 000 करोड रुपे 72 000 करोड रुपे माफ कर दिया था मजदूरों के लिए गरीबों के लिए मनरेगा बोजन का अधिकार किसानों के लिए कर्जा माफ तो हम डर को मिटाने की राजनेती करते हैं क्योंकि हम जानते हैं अगर ये देश डर जाएगा इस देश का फाइदा नहीं होगा अगर नफरत फैल जाएगी इस देश का फाइदा नहीं होगा बाईयों और में दो और मुद्धे हैं यात्रा के एक है महंगाई और मैं आपसे पूछना चाहता हूं प्रधान मंत्री जी आते थे जब UPA की सरकार्थ यह कहते थे ग्यास सिलिंडर 400 रुपे का हो गया है 400 रुपे का ग्यास सिलिंडर हो गया है भाईयो बेहनो आज कितने का है मगर आज प्रधान मंत्री नहीं आते आज आकर नहीं कहते कि भाईया 1100 का हो गया अच्छा एक और सवाल है भाईया ये जो 1100 और चार्टसो रुपय का फर्क है यह किसके जेब में जा रहा है यह किसी ना किसी के जेब में तो जा रहा हैं न अ ощущate 중 मतलब यह आसमान में तो नहीं गारा तो याद रखिये यह नरेंद्र मौदीची के जो खास मित्र है तीन चार खास मित्र है ये जो आपके गास सिलिंडर का पैसा आपके जेब में से निकाला जा रहा है उनकी जेब में डार जा रहा है अच्छा भाईयों और बेहनों पेट्रोल का क्या दाम हुआ करता था यूपिय के समय साथ रुपे आज क्या है सो तो ये भी याद रखिए ये जो 40 रुपिया, 60 रुपिया जो है जो आपके जेब में से निकाला जा रहा है ये भी उनके 2-3 मित्रों के जेब में जा रहा है तो हमारा दूसरा मुद्ध महंगाई और तीसरा मुद्ध सबसे बड़ा मुद्ध जो देश में नोट बंदी गलत GST के कारण हर स्टेट में मुझे युवा मिलते हैं मैं पूछता हूँ क्या पढ़े कहते हैं एंजिनियरिंग की डॉक्टर बनने के लिए पढ़ाई की आए इस के लिए त्यारी की और पिर मैं पूछता हूँ भई आप करते क्या हो कहते है राहुल जी शर्मा के कहते है राहुल जी हम तो मजदूरी करते हैं कोई कहते है कोई कहते है बहिया कोई कहते है मजदूरी करते है कोई कहते है बहिया हम पकोड़े पका रहे हैं एंजिनियरिंग की पढ़ाई की आलू के पकोड़े पना रहे हैं अच्छा एक रास्ता था युवाओं के लिए अगनी वीर वाला उसमें क्या था सुबह युवाओं उठते थे चार बजे उठते थे दोड़ते थे यूपी में आपको हर सड़क पे दिखेंगे देश की रक्षा करने के लिए दोड़ते थे और सपना था एक दिन बॉर्डर पे जाके देश की रक्षा करेंगे तिरंगय की रक्षा करेंगे सपना था युवाओं पंदरा साल सेना में सेवा कर सकता था उसके बाद उसको पेंशन मिलती थी नरेंद्र मोधी जी ने का नहीं भाई यह 15 साल वाली बाद छोड़ो पेंशन वाली बाद छोड़ो ऐसे करते हैं 6 महीने ट्रेनिंग करो बंदूख पकड़ो 4 साल रहो फिर जूता मार के बाहर निकाल देंगे और उसके बाहर बेरोजगार हो जाओ निया हिंदुस्तान और जब युवाओं ने कहा कि हमें यह अच्छा नहीं लगा और जब युवा सड़क पे उत्रे नरेंद्र मोदी जी ने क्या किया उन्होंने उनसे कहा कि अगर तुमारी फोटो ले ली गई सड़क पे तो तुम्हें सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी तो देखिए दूसरा रास्तर का रास्ता चेल रेल्वेस का रास्ता उसको भी एक के बाद एक एक के बाद एक एक बाद एक बेच रहे है उन्हीं तीन चार लोगों को बेच रहे है एरपोर्ट भी उनको दिये जा रहे है पोर्ट भी उनको लिये जा रहे हैं रेलवेज भी उनको दी जाएगी LIC भी उने के हाथ जाएगी BHL, BHE, LHL सब उनके हाथ जाएगा और हिंदुस्तान के युवाबे रोजगार होंगे ये है नरेंदर मोदी इसके हम किलाफ हैं और इसलिए हमने ये यात्रा शुरू किय है और हम इसलिए नहीं तके हैं क्योंकि आपने अपनी पूरी शक्ति अपना पूरा प्यार इस यात्रा को दिया है और लाग को लोग हमारे साथ कड़े हुए हर जाद के लोग, हर धर्म के लोग तो मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने इतना प्यार इतना प्यार और इतनी शक्ति आपने हमें दी इसके लिए मैं बहुत अबारी हूँ पूरी जिंदगी याद रखूँगा बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैन